रहा फ्रोज भाई, रहा फ्रोज भाई, तुम यहां बैठे हो, तुम मैं पता मोलने में क्या हो गिया? क्या हो गया वई? अरे करन भाई ना है, उनके पापा कुँ अटैक आ गिया अब नहीं यार, कल तो मेरे बाद बैठ के गया, अच्छे खाट से है बिलकूल अरे राती तो अटैक आया है, मामला सीरियस है, अस्पताल में पड़े है, मैं देख नहीं आ रिया था, तो मैं इन सोचा फ्रोजबाई से बता दू भाई तुना सही किया, मुझे तो पता भी नी था यार, चल मैं भी चल ले हूँ देख में करन भाई, क्या जी तविए पापा की, पापा की तविए बहुत खराब है, वो आईशियो में है, भाई मिल सकते हैं पापा से, डॉक्टर ने मिल लो को मना किया, भाई पिकान में सब ठीक हो जाएगा, अल्द सब ठीक करेंगा, भाई दूआ करन ना पापा जलनी ठीक हो तू फिकर मत कर, अच्छे लोगों के साथ अल्ला है, रे करन भाई फिकर मत करो, हम आपके साथ हैं, जैसे भी हैं, लो करन भाई, जैसे भी बात हो, हमां कॉल कर देना, हम आधी रात तयार हैं ठीक है, आओ, रे फ्रोज भाई सुनो तो, ये लिफाफे का क्या चक्क्र है ल लिफापा क्यों दिया है, लिफापा, असल में इस लिफापे की सबसे ज़्यादा जरूरत यहीं है, लोग शाधी ब्याओं में देते हैं लिफापे, अच्छी बात है, पर शाधी ब्याओं का टाइम फिक्स होता है, डेट फिक्स होती है, वो अपना इंतिजाम कर लेते है मेरे भाई बीमारी कभी बता के नहीं आती है इसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता है यह अचानक हमारे उपर आती है तो सबसे ज़्यादा पैसे की जुरॉत यहाँ पे होती है इसलिए मैंने लिफापा दिया सही कहा रहा है फ्रोज भाई तो वीडियो को सेर जरू करना लाइक करना मत करना पर सेर जरू करना ताकि यह नई सुरुबात लोगों तक पहुंच जाए